कैसे हैं आप? आप एक बार चेक करके बताइएगा कि आवाज़ ठीक से आ रही है क्या, और वीडियो क्वालिटी कैसी आ रही है, साफ दिखाई दे रहा है क्या? फिर हम विधिवत रूप से क्लास को स्टार्ट करते हैं। ये Current Affairs है 31 जनवरी के लिए, जो आपके एग्ज़ाम के लिए मैं कह सकता हूँ इम्पोर्टेंट हो सकती है। ये क्लास का शेड्यूल है, इसमें आप देख सकते हैं रोज़ की तरह। और अभी हमारा सात बजे का टाइम, इसको स्टार्ट करते हैं। इसको जूम करने की ज़रूरत मेरे ख्याल से नहीं है, इतना काफ़ी है। ठीक है, चलिए ज़रा, ठीक है, अच्छा सब ठीक है, कंटिन्यू करते हैं। चलिए, इसमें पंद्रह सोलह क्वेश्चंस हैं, उसमें जो भी जानकारी मुझे पता होगी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। मेरा उद्देश्य ये रहेगा कि जो भी क्वेश्चन हो या उसमें जो भी लाइन कोई फैक्ट आए उसके बारे में आप भी कमेंट करेंगे, ताकि सभी बच्चों को आपस में कुछ ना कुछ सीखने को मिले, है ना। ज़रूरी नहीं कि मुझसे ही सिर्फ आपको मिले। चलिए, भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा, सबसे पहला, ये चीज़ें आती रहती हैं। इलेक्ट्रिक व्हीकल, इसको हम शॉर्ट में लिख देते हैं इलेक्ट्रिक, we से व्हीकल, चार्जिंग स्टेशन। चार्जिंग मतलब इलेक्ट्रिक व्हीकल होंगे तो आपको कहीं भी जाएंगे तो उनकी रेंज जो होती है वो ज़्यादा नहीं होती। अब रेंज किसी की होती है कि पचास किलोमीटर तक चलेगा, कोई सौ चलेगा, और उसके बाद आपको चार्जिंग की ज़रूरत पड़ेगी ही। ठीक है, ऐसा तो है नहीं कि उसके बाद घर आएंगे चार्ज करने। तो चार्जिंग स्टेशन लगाए जा रहे हैं। क्यों लगाए जा रहे हैं ऐसे स्टेशन? गवर्नमेंट क्यों ऐसा कर रही है? उसका रीज़न ये है कि गवर्नमेंट प्रमोट करना चाहती है इनको, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को। प्रमोट क्यों कर रही है? क्योंकि इससे पोल्यूशन कम होगा, एक तो ये हो गया है ना, पर्यावरण के लिए अच्छा है। दूसरा क्या होगा कि आपको बहुत सारा इंपोर्ट करना पड़ता है। क्या इंपोर्ट करना पड़ता है? आपको इंपोर्ट करना पड़ता है ऑयल, और ऑयल इंपोर्ट करने के बदले आपको क्या देने पड़ते हैं? यूएस डॉलर्स उनको, क्योंकि रुपए में तो कर नहीं सकते आप, वहाँ उन देशों में, गल्फ कंट्रीज में रुपया नहीं चलता, तो आप क्या करोगे? डॉलर में उनको दोगे। तो इस वजह से आपको डॉलर की बहुत डिमांड करनी पड़ती है। डॉलर की, डॉलर आपको क्या करनी पड़ेंगे? खरीदने पड़ेंगे। डॉलर खरीदोगे आप तो फिर क्या हो जाएगा, रुपया कमज़ोर होगा डॉलर के मुकाबले। रुपया यूएस डॉलर के मुकाबले क्या होगा? कमज़ोर होगा। ये आपकी अर्थव्यवस्था में भी फ़र्क डालता है, क्योंकि जितनी आप डॉलर की डिमांड करोगे कि लो भी रुपए हमें डॉलर दो, लो रुपए डॉलर दो, जितनी डिमांड करोगे अगला बंदा तो भाव खाएगा ना, जितनी ज़्यादा डिमांड करोगे वो ज़्यादा मांगेगा। तो वही बात है, इसलिए डॉलर का रेट रुपए के मुकाबले देखो आप, कभी बीस बाईस हम देखा करते थे, आपने भी चालीस तो देखा ही होगा, और अब देखो कहाँ जा रहा है। तो ये सारी चीज़ों में देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल आते हैं तो कितना फ़र्क डलता है। हमने तो यहीं तक सोचा है, इकोनॉमिस्ट तो पता नहीं कहाँ तक सोचेंगे कितने फ़ायदे होते हैं इसके, है ना। पोल्यूशन का तो बताया ही है। तो प्रमोट कर रही है ई व्हीकल को, तो उस पर सब्सिडी भी दे रही है सरकार, कुछ पैसे कम पे दे रही है, टैक्स लगता है, रोड टैक्स लगता है, रजिस्टर करवाना पड़ता है, जो नंबर प्लेट लेते हैं उनमें भी छूट दे रही है। और ये महंगे हैं थोड़े से, धीरे धीरे सस्ते हो जाएंगे, अच्छा हो जाएगा, तो फिर ऑयल पे डिपेंडेंसी हमारी घट जाएगी। तो इसके लिए चार्जिंग स्टेशन लगाए जा रहे हैं ताकि जगह जगह चार्जिंग स्टेशन हो तो लोग खरीदें इसको। तो चार्जिंग स्टेशन सबसे बड़ा कहाँ पे लगाया जा रहा है? गुड़गांव में लगाया जा रहा है। ठीक है बच्चों, गुड़गांव में ये सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन लगाया जा रहा है। इसको कंपनी कौन सी लगा रही है? Electrify private limited, Electrify private limited company लगा रही है। इससे बड़ा जो था वो मुंबई में था, पहले कहाँ पे था? मुंबई में था, और उसमें आपके पास बीस चार्जिंग पॉइंट थे। ये जो गुड़गांव में लगाया जा रहा है अब नए वाला ना यहाँ पे, इसमें सौ चार्जिंग पॉइंट होंगे, यानी कि सौ गाड़ियाँ एक साथ चार्ज इसमें की जाएंगी। इसके रिगार्डिंग, ई व्हीकल के रिगार्डिंग एक पोर्टल भी स्टार्ट किया है इसने, दिल्ली गवर्नमेंट ने, ई व्हीकल के लिए, one stop e vehicle, one stop e vehicle. ये क्या है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड जितनी भी जानकारी, प्राइस, कहाँ मिलते हैं, कहाँ चार्जिंग पॉइंट होंगे दिल्ली में, कितनी सब्सिडी मिलेगी, किससे कॉन्टैक्ट करें खरीदने के लिए, सब इन्फॉर्मेशन एक जगह पे हो। ठीक है, तो ये वन स्टॉप इलेक्ट्रिक व्हीकल, ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है इसमें। चलिए दूसरे क्वेश्चन में हम चले जाते हैं। अब हम इलेक्ट्रिक व्हीकल से सीधा पहुंच गए, कहाँ पे पहुंच गए? किस देश में, मतलब हम पहुंच गए किस देश में, हमें पता नहीं है किस देश में पहुंच गए, जिसमें दुनिया की सबसे बड़ी नहर, देश वो दुनिया का सबसे बड़ा नहीं है, मैं बात रूस की नहीं कर रहा जो दुनिया का सबसे बड़ा देश है, बट देश बड़ा नहीं है पर उसमें दुनिया की सबसे बड़ी नहर का ताला खोला गया है। ठीक है, तो ये देश है आपका नीदरलैंड। नीदरलैंड, नीदरलैंड कहाँ पड़ता है? ये पड़ता है यूरोप में, और यूरोप का भी कौन सा हिस्सा कह सकते हो आप? पश्चिमी यूरोप, वेस्ट यूरोप जिसको बोलते हैं आप, पश्चिमी यूरोप में ये पड़ता है। नीदरलैंड की राजधानी कौन सी है? एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम इसकी राजधानी पड़ती है। पर यहाँ पे कमाल की बात क्या है कि यहाँ पे कैबिनेट जो होती है, कैबिनेट, कैबिनेट मतलब मंत्रियों का जो समूह होता है, वो आपका सुप्रीम कोर्ट और और भी कई महत्वपूर्ण गवर्नमेंट की बॉडीज़, मैं लिख देता हूँ गवर्नमेंट बॉडीज़ लिख देता हूँ, जो मंत्रालय वगैरह और ये सब चीज़ें, ये कहाँ पे हैं? ये क्या राजधानी में होने चाहिए ना, जैसे नई दिल्ली में है, ये यहाँ पे नहीं है। ये कहाँ पे है पता है बच्चों? ये है आपका दी हेग में, दी हेग, दी हेग में ये सब है। दी हेग राजधानी नहीं है मगर। तो ऐसा कई कंट्रीज ने किया हुआ है। ये बहुत अच्छा सिस्टम है। एक दिल्ली में सारा कुछ होने से देखो दिल्ली कितनी बड़ी, ट्रैफिक पोल्यूशन कितना हो गया है ना। ऐसा होना चाहिए, बहुत अच्छी चीज़ है। पाकिस्तान ने भी जो राजधानी कराची हुआ करती थी उसके बाद उन्होंने शिफ्ट कहाँ पे किया, उन्होंने किया इस्लामाबाद में, नई सिटी बसाई जहाँ पे सिर्फ पहाड़ थे, कुछ भी नहीं था, एकदम से नई सिटी बसाई। तो ये बढ़िया रहता है इस, इस तरह की चीज़ें। ठीक है, चलो हम बात राजधानी इनकी नहीं कर रहे, बात कर रहे हैं नहर की। तो इसमें मैं एक चित्र आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए, क्योंकि एम्स्टर्डम जो है वो एक नदी के किनारे पे है, तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो यातायात या मतलब ऐसे करके गुजरते हैं, क्या करते हैं, शिप गुजरते हैं मान लो, तो वहाँ पे इन्होंने एक लॉक लगाया है ऐसे करके, ये लॉक, और लॉक का मतलब दरवाज़ा ऐसे, वो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा दरवाज़ा बनाया है। क्यों बनाया है? इनका उद्देश्य ये हो सकता है कि वो मतलब उनकी चेकिंग करता है, ऐसा ना हो कि कोई भी आए और सीधा यूँ गुजर जाए गुजर जाए, ठीक है ना। तो पोर्ट पे चेकिंग भी तो करनी होती है सामान की, टैक्स वैक्स भी लेते होंगे, कुछ भी लेते होंगे, तो एक बार स्टॉप भी तो करना होता है। तो बहुत बड़ा बनाया है। ये कह रहे हैं कि ऐसे ये 500 मीटर लंबा है यूँ, ये 500 मीटर इसकी लंबाई है, और यूँ चौड़ाई जो है ऐसे है 70 मीटर। तो ये बहुत बड़ा मतलब एक तरह से लोक है एक नदी या किसी नहर के अंदर, ठीक है। तो इसकी बात हो रही थी। बाकी पीडीएफ में भी कुछ फैक्ट दिए हुए हैं, बंदरगाह कितना खर्चा लगा है ना, ये फैक्ट्स मुझे तो याद रहते नहीं हैं कितना खर्चा लगा, और ज़्यादातर मेरे ख्याल से ऐसे कुछ आते भी नहीं है कि उस पुल को बनाने में कितना खर्चा लगा। किसने अपनी पहली पुस्तक, अब देखो पुस्तक का नाम देखो आप, टेन ट्रिलियन डॉलर, डॉलर का साइन बना देता हूँ, और ड्रीम, ड्रीम, इस पुस्तक को किसने लिखा है, घोषणा की है, मतलब पुस्तक आने वाली है। आप सोच के देखो टेन ट्रिलियन डॉलर, इसका ड्रीम, ड्रीम मतलब क्या होता है, सपना। सपना का मतलब यहाँ पे सपना चौधरी बिल्कुल भी नहीं है, उससे हटकर सोचिए थोड़ा सा, ठीक है। सपना चौधरी एक डांसर है, कुछ लोग ना जानते हो तो बता दूं, हरियाणा की। तो सपना मतलब स्वप्न, ठीक है, ड्रीम, ड्रीम किसका, टेन ट्रिलियन डॉलर का। आप सोच के देखो टेन ट्रिलियन डॉलर। अभी जो इंडिया की जीडीपी है, इंडिया की ये ऐसे क्यों करता है मेरे साथ ये पेन बीच में? इंडिया की जो जीडीपी है वो थ्री ट्रिलियन डॉलर के आसपास है, थ्री ट्रिलियन यूएस डॉलर के आसपास। आप देखो ये सुभाष चंद्र गर्ग, बिल्कुल सही बताया सोनू ने, सुभाष चंद्र गर्ग हैं, इन्होंने ये सपना देखा है। सपने का मतलब ये नहीं है कि रात को सो रहे थे आराम से सोए और सुबह उठ के देखे अरे टेन ट्रिलियन डॉलर मेरे बन गए, वो सपना नहीं है। मतलब इन्होंने बुक लिखी है कि इनका ये सपना है कि जो भारत है, भारत, और जिसकी जीडीपी अभी थ्री ट्रिलियन डॉलर है, जिसको मोदी जी कहते हैं कि इसको डबल करके, मतलब पहले थोड़ी ढाई थी, पाँच ट्रिलियन तक करना है 2022 या 24 तक, ऐसा कुछ था ना, 24 तक शायद, तो उसको 10 की सोच रहे हैं, ये मोदी जी से भी बड़ा सपना सोच रहे हैं, 10 ट्रिलियन डॉलर हो जाए, और कब तक हो जाए, 2030 तक। 2030 तक भारत की जो इकोनॉमी है वो 10 ट्रिलियन डॉलर की हो जाए, ऐसा आप सोच के देखो कैसे पॉसिबल होगा ये, कैसे पॉसिबल होगा। ये कहते हैं कि मेरी बुक पढ़ो। क्या पढ़ो? मेरी बुक पढ़ो, उसमें मैंने क्या दिए हैं, सुझाव दिए हैं, राय दी है, सलाह दी है, मशवरा दिया है। मैं हिंदी तो नहीं पढ़ाने लग गया, तो उसमें उन्होंने सुझाव दिए हैं कि ये बुक पढ़ो, इसमें सुझाव दिए हैं, उन सुझावों पे अमल करो, आप टेन ट्रिलियन डॉलर पे पहुंचा दोगे इंडिया की इकोनॉमी को। सुभाष चंद्र गर्ग ने लिखा है। अब कुछ तो खास होगा इस बंदे में, ऐसे तो हर कोई नहीं लिख देता, मेरे मेरे को भी सपना है मैं भी कुछ लिख दूं बुक, नहीं, ऐसी बात नहीं है। ये आम इंसान नहीं है, ठीक है, आम आदमी पार्टी से भी नहीं है। ये बंदा क्या है, ये बंदा है आपका फॉर्मर, फॉर्मर मतलब पूर्व, और आपका फाइनेंस, फाइनेंस सेक्रेटरी, फाइनेंस मतलब वित्त और सेक्रेटरी मतलब सचिव, पूर्व वित्त सचिव, पूर्व वित्त और सचिव, ठीक है, पूर्व वित्त सचिव। देखो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस क्या डील करती है, फाइनेंस से रिलेटेड जितने भी मैटर होते हैं ना, धन से रिलेटेड, रुपए से रिलेटेड, इकोनॉमी से रिलेटेड, ये सब कुछ मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस डील करती है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में एक तो आपके हो गए लेजिस्लेटिव हेड, जो कानून बनाते हैं, नियम बनाते हैं कि हमें ऐसे करना चाहिए, वो कौन हो गए, वित्त मंत्री हो गए। और फिर उसको काम करना, वो वित्त मंत्री का काम नहीं है, कैसे होगा, डिसीजन ले लिया उसने कि ये योजना लानी है, वो किस पे आ जाएगा, वित्त सचिव पे आएगा। वित्त सचिव के नीचे फिर बहुत बड़े अधिकारी हजारों की संख्या में होते हैं नीचे, हो सकता है हजारों के लाखों तक भी हों। जैसे आपके income tax officer, income tax inspector, sale tax, सब उनके नीचे आते हैं वित्त सचिव के नीचे। तो वित्त सचिव बंदा रहा हुआ है, बताओ, जिस बंदे ने कुछ सालों तक भारत की पूरी इकोनॉमी को चलाया हो, तो वो है सुभाष चंद्र गर्ग। कहाँ पे हैं ये? ये रहे ये भाई साहब, इन्होंने ये बुक लिखी है।
मैं पढ़ूंगा अगर मुझे याद रहा तो, आप बच्चे भी पढ़िएगा। क्या खास बात है यार, कैसे पहुंचाया जा सकता है। बहुत अच्छी बुक होगी ये अगर अच्छे से उन्होंने सुझाव दिया है तो, ठीक है, पढ़ने वाली बुक है भाई, रिकमेंड करूंगा मैं। मुख्य आर्थिक सलाहकार, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर, किसका? पीएम का, प्राइम मिनिस्टर का, प्रधानमंत्री का चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर। इकोनॉमिक मतलब आर्थिक सलाहकार। अब आप बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे कि जी आप तो कह रहे थे डिसीजन तो वित्त मंत्री लेता है, आर्थिक डिसीजन, और उसके काम सारे वो वित्त सचिव करता है और वो नीचे से करवाता है अपने जूनियर से। तो फिर ये आर्थिक सलाहकार प्रधानमंत्री का आ गया, पीएम का, ये क्या करेगा? और ये अगर कोई सलाह देगा प्रधानमंत्री को और उधर वित्त मंत्री को सलाह दे रहा है वित्त सचिव कुछ और, तो ये तो गड़बड़ हो जाएगी। वित्त मंत्री चाहेगा ये करें, प्रधानमंत्री कहेगा ये करें। दीपक गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? अनंत नागेश्वरम, सोनू का बिल्कुल सही है, अनंत नागेश्वरम। ये है अभी चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो चुने गए हैं अभी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पद होता है ये। अच्छा, बात ऐसी क्यों चल रही है, ये कंफ्यूजन क्यों है? एक बात बता दूं, सरकार जो चलती है उसके एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं राष्ट्रपति। हर चीज़ पे राष्ट्रपति के साइन होते हैं, चाहे कोई अध्यादेश निकलेगा, कोई कुछ भी निकलेगा, नया कानून निकलेगा, लास्ट में साइन राष्ट्रपति के होते हैं, ठीक है। बट एक तरह से स्टेट हेड, स्टेट हेड मतलब आ, एक होता है एग्जीक्यूटिव हेड, एक होता है स्टेट हेड। स्टेट हेड मतलब कह सकते हो भी राज्य, या मतलब राज्य तो नहीं, हमारे तो अंदर राज्य हो गए, पर बाकी जगह मतलब स्टेट ही बोला जाता है कि भारत स्टेट, ऐसे ये स्टेट। तो राजा कह लो या कुछ भी कह लो, डिसीजन मेकर जो वो हेड जो होता है वो होता है प्रधानमंत्री। वो क्यों होता है? जनता द्वारा चुनी गई सरकार में आप मेंबर चुनते हो, जो बॉडी जो डिसीजन लेती है, बिल कहाँ जाता है, कोई भी पार्लियामेंट में जाता है, तो वही तो डिसाइड करते हैं ना कि ये योजना लागू हो या ना हो, ठीक है, वो जनता के लिए डिसीजन लेते हैं। तो डिसीजन मेकिंग बॉडी हो गई आपकी पार्लियामेंट। पार्लियामेंट के अंदर रोल किसका ज़्यादा रहता है? <clears throat> वैसे तो रहता है कि 50% वोट होंगे तो आएंगे, पर पक्ष में वोट किसके आते हैं? मोस्टली सरकार वालों के आते हैं, विपक्ष के नहीं आते। तो उसमें मेन हो गई फिर सरकार आपकी। सरकार में से भी आपके कुछ जो अच्छे चमचे होते हैं आपके, या मान लो योग्य समझ लो, उनको आप मंत्री बना देते हैं, बाकी बेचारे पार्लियामेंट में हाजिरी लगाते रहते हैं। और जो मंत्री बनाते हो उसको आप क्या कह देते हो? Council of minister, council of minister या मंत्रिमंडल। क्या कह दोगे? मंत्रिमंडल। और मंत्रिमंडल आपने बना दिया, उसमें भी फिर क्या हो जाता है, कुछ तो कैबिनेट मिनिस्टर हो जाते हैं जिनको आप क्या कर देते हो, अच्छे अच्छे पद दे देते हो, विदेश मंत्रालय तुम ले लो, गृह मंत्रालय तुम ले लो। इसके बाद कुछ मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो जाते हैं, राज्य मंत्री कह देते हैं उनको, और कुछ उप मंत्री भी बना देते हैं, कई बार कई बार नहीं बनाते, छोटे मंत्री, और उनसे भी नीचे आ जाते हैं फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। इन सब में जो मंत्रिमंडल मिलके क्या चुनता है, एक अपना हेड चुनता है। अभी हमारे मंत्री है ना, ये जितने भी मंत्री है, कहते हैं हमारा हेड ये होगा, उसको बोलते हैं प्रधानमंत्री, उनका प्रधान, मंत्रियों का प्रधान, ठीक है। अब मंत्रियों से तो कौन पूछता है, खैर कौन चुनेगा, चुनने वाला कौन होता है वो तो अब मोदी जी को किसने चुना होगा वो तो क्या जाने हम, ठीक है। पर मतलब है, मतलब फॉर्मल तरीका यही होता है कि वो चुनते हैं कि भाई हमारा नेता ये होगा, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट, पीएम हो गया। अब पीएम जो है वो इस मंत्रियों से क्या लेता है, सलाह लेता है और काम देता है इनको भी, तू है ना रक्षा से रिलेटेड काम देख, तू विदेशों का काम देख, तू वित्त का काम देख, उन्होंने बोल दिया। बट प्राइम यही है, प्रधान यही है सबका। वो अपने पास भी एडवाइजर रखता है अपने ऑफिस में। रक्षा मंत्रालय किसी को दे दिया पर डिफेंस एडवाइजर भी रखेगा। न्यूक्लियर का काम आपको देखना है, डीआरडीओ को जो डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है, बट अपना nuclear adviser, NSA nuclear security adviser भी रखेगा, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर भी रखेगा, है ना। ऐसे रखता है वो कि ताकि मैं भी, क्यों रिस्पॉन्सिबिलिटी तो मेरी है ना, दुनिया के सामने रिस्पॉन्सिबिलिटी विदेश मंत्री की नहीं होती, सवाल प्रधानमंत्री पे ही उठते हैं। या उसके सामने मान लो वित्त मंत्री की नहीं होती, गृह मंत्री की नहीं होती, भारत में क्या चल रहा है ये, तो गृह मंत्री को, कृषि मंत्री को कोई नहीं कहता बाहर वाले कि कृषि कानूनों के लिए उलाहना कृषि मंत्री को मिलता है सिर्फ यहाँ पे भारत में, बाहर वर्ल्ड में जो उलाहना मिलेगा वो प्रधानमंत्री को मिलता है, तो रिस्पॉन्सिबल वो है। तो वो ये भी ध्यान रखेगा सब कुछ ठीक ठाक, मैंने जिम्मेवारी सौंप तो दी इनको, पर क्या बताए ये मतलब निठल्ले हों, तो इसलिए वो अपने पास भी बंदे रखता है। तो ये है चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर। शायद आपको अब कंफ्यूजन नहीं रही होगी कि ये क्यों होते हैं वित्त मंत्रालय अलग होने के बावजूद। तो ये चुना गया है अनंत नागेश्वरम को। इनको क्यों चुना है अनंत नागेश्वरम को? ये जो आपका है ना Indian Institute of Management IIM A Ahmedabad, जो सबसे टॉप का आईआईएम है, उसके अलुमनाई हैं, उसके उसमें पढ़ाई की है इन्होंने। और एक मैसेचुसेट्स, एक थोड़ा मुश्किल सा नाम है, मैसाचुसेट्स ऐसे करके, ये यूनिवर्सिटी है यूएसए में, इससे ये पीएचडी डिग्री है, अच्छे पढ़े लिखे हैं, ये ऑथर भी हैं, टीचर भी हैं, कंसल्टेंट भी हैं। और एक जो कमेटी होती है जो इकोनॉमिक एडवाइस देती है प्रधानमंत्री को, उसके ये मेंबर भी रह चुके हैं, ठीक है ना। सोनू कह रहे हैं मुख्य वैज्ञानिक साल, हाँ ये देखो अब अब साइंटिस्ट और ये सब चीज़ें उनके अंडर में तो नहीं आती, बट के विजय राघवन है, उन्होंने साइंटिफिक एडवाइज़र बना लिया। तो ऐसे एडवाइज़र वो अपने पास रखते हैं ताकि वो क्या करें, एडवाइज़र एडवाइस भी देते रहते हैं, साथ में ये भी बताते रहते हैं यार वो बंदा ठीक नहीं कर रहा, थोड़ा इसको ऐसे होना चाहिए। तो प्रधानमंत्री किसी भी निर्णय को बदल देता है, उसमें कोई लेना देना नहीं, वित्त मंत्री कोई हो विदेश मंत्री हो, वही होगा जो प्रधानमंत्री चाहेंगे।
जो बहुत महत्वपूर्ण निर्णय होते हैं ना, वो विदेश मंत्री वित्त मंत्री नहीं लेते, ये बता दूं आपको मैं। कुछ फाइलें होती हैं वो साइन होने के लिए जाती है वित्त मंत्री और विदेश मंत्री तक, समझ गए। और कुछ क्लासिफिकेशन है, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो प्रधानमंत्री को भेजनी पड़ती हैं फाइलें, और वो अप्रूव करते हैं तभी वो चीज़ लागू होती है, चाहे वो मामला वित्त मंत्री मंत्रालय का क्यों ना हो, ठीक है। ये सिस्टम होता है मिनिस्ट्रीज में। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस केंद्रीय मंत्रालय ने स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज, देखो स्वच्छता, स्वच्छ भारतीय प्रोग्राम आपका चल ही रहा है। स्टार्टअप चैलेंज, स्टार्टअप क्या होते हैं? स्टार्टअप कहा जाता है कि छोटा बिजनेस, किसको कहा जाता है? छोटा बिजनेस। पहले बड़ी बड़ी कंपनियां थी, अब मोदी जी ने कहा कि हर कोई बंदा बिजनेस करे, है ना। अब हर कोई बंदा बिजनेस करेगा कैसे? अब बहुत बड़ी एक कंपनी लगी हुई है, आप उसके सामने क्या बिजनेस, क्या ही बिजनेस खोल पाओगे? बड़ा मुश्किल होगा ना, उसके साथ कम्पीट नहीं कर पाओगे, आपके पास पैसा नहीं है। कोई बात नहीं, पैसा नहीं है तो हम मुद्रा स्कीम लेके आते हैं, आपको छोटा छोटा लोन देंगे, ठीक है। आप कहोगे भी जी मैं बनाऊंगा वो प्रोडक्ट की प्राइस से तो वो कम में बना देंगे क्योंकि उनका लार्ज स्केल का है, बड़ी मशीनें हैं। कोई बात नहीं, आपको हम सब्सिडी दे देंगे। सब्सिडी देने का मतलब टैक्स वैक्स में छूट दे देंगे थोड़ी, तो आपकी लागत क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो आप बड़ी कंपनियां हैं उसी लागत के अनुसार आप अपना वो बना पाओगे। तो ऐसी छूटें देके वो प्रमोट करते हैं, इसी को बोला जाता है स्टार्टअप, कि आप स्टार्ट करो, ठीक है ना, छोटे छोटे बिजनेस स्टार्ट करो, क्योंकि युवा को नौकरी के भरोसे नहीं रहना चाहिए सिर्फ, इतनी बड़ी जनसंख्या को नौकरी तो मिल नहीं सकती, तो वो छोटे छोटे स्टार्टअप करें, अपना काम करें, छोटा छोटा धंधा करें, ठीक है। तो स्वच्छता में भी स्टार्टअप अब कहा गया है कि इसमें भी स्टार्टअप खोलो, इसमें भी आप बिजनेस ऐसा करो कि आप थोड़ी कमाई भी करो और भारत स्वच्छ भी हो जाए, इस टाइप का कोई काम करो, ठीक है। तो स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? मंत्रालय कौन सा होगा भाई? संसदीय मंत्रालय वो होता है जो संसद में जो कार्रवाई चलती है, कौन सा बिल आएगा, कैसे आएगा, वो सब देखते हैं। जल शक्ति आपका जल से रिलेटेड हो गया, तो यही बच गया आपका आवास। आवास मतलब हाउसिंग, रहना आपका, और शहरी मामलों के मंत्रालय, ministry of housing and and और लगा दो एंड अर्बन, शहरी affairs, ministry of housing and urban affair, MOHUA, ठीक है। तो ये स्टार्टअप करेगी, ठीक है बच्चों। ये आपका मिशन है स्वच्छ भारत मिशन, यू से अर्बन मतलब शहरों में, ठीक है, और 2.0। चलिए, कोविशील्ड और कोवैक्सीन, आप सब लोग मुझे जानते, ए, मुझे नहीं इसको जानते होंगे, मेरे ख्याल से ये बताने की ज़रूरत नहीं है। ये आपकी जो कोरोना वायरस है उसके लिए वैक्सीन है, प्रिवेंटिव वैक्सीन है। प्रिवेंटिव का मतलब ये हो गया कि उसको रोकने के लिए, ऐसा नहीं है कि इससे ठीक होगा, ट्रीटमेंट नहीं होगा। आप किसी को कोरोना हो रखा है उसको ये वैक्सीन, वैक्सीन का मतलब यही होता है कि जो रोग आने से पहले ही उसकी रोकथाम करना है ना, ट्रीट नहीं करेगी उसको, हुआ है तो ठीक नहीं होगा इससे, ठीक है। वैक्सीन, ये दो वैक्सीन है, दोनों भारत की बनाई हुई हैं। एक भारत बायोटेक ने बनाई है और कोविशील्ड किसने बनाई है, आपकी जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाई है। साइरस पूनावाला, उनको अभी आ, साइरस पूनावाला, इनको पद्म विभूषण मिला है या भूषण मिला है, इनको मिला है कुछ पुरस्कार, पद्म भूषण मिला है शायद तक इनको, हाँ पद्म भूषण मिला है साइरस पूनावाला को, क्योंकि उन्होंने वैक्सीन बनाई। और भी बहुत पुरस्कार इनको मिले हैं, राज्य सरकारों ने दिए हैं, विदेशों में भी मिले हैं, भारत में भी मिला है साइरस पूनावाला को, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के फाउंड मालिक हैं, मतलब ओनर है, ठीक है। तो कोविशील्ड और कोवैक्सीन को पहले क्या दिया गया था, आपको दिया गया था इमरजेंसी, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन। ऑथराइजेशन मतलब अधिकार है आपको इमरजेंसी में यूज करने का, ठीक है ना। इमरजेंसी यूज के लिए बहुत सारी वैक्सीन को यही दिया गया था भैया। अब हालात ही ऐसे हैं, है ना, इसके ट्रायल कितनी इफेक्टिव है, क्या इसके कॉम्प्लिकेशंस हैं, तो इसके ट्रायल के बहुत सारे फेज होते हैं, उतने सारे फेज करोगे बहुत साल लग जाएंगे, तब तक जनता मर जाएगी। तो एक दो फेज इसके पूरे हुए, ठीक ठाक पाई गई, तो बोला एक बार इमरजेंसी यूज़ के लिए आपको ऑथराइजेशन दे दिया, चलो भाई करो इसको यूज़। अब इसको कौन सा ऑथराइजेशन दिया है, उससे थोड़ा सा और बेटर कंडीशन में, conditional, conditional market authorisation, authorisation. Condition का मतलब सशर्त, मार्केट का मतलब बाजार प्राधिकरण, सशर्त मतलब कुछ शर्तों के आधार पे आपको बाजार का अधिकरण दे दिया, यूज का नहीं। भी इमरजेंसी यूज है हमारे यहाँ फैल रही है, हम करेंगे, मतलब मार्केट में भी बेचो आप, दूसरे देशों को भी बेचो, कुछ भी करो, पर कंडीशनल। कंडीशन क्या रखी है उन्होंने कि हर छः महीने में आप डाटा प्रोवाइड करोगे, जानकारी दोगे, इन्फॉर्मेशन दोगे। किस चीज़ की इन्फॉर्मेशन दोगे भाई, कि ये कितनी इफेक्टिव रहा पिछले छः महीने में जो डोजेस दी उसका, ठीक है ना, कितनी सेफ रही उनसे। ऐसा तो नहीं कि वैक्सीन के कॉम्प्लिकेशन भी हो गए, तो सेफ्टी और एफिकेसी से रिलेटेड आप हर छः महीने में डाटा उपलब्ध करवाओगे, ठीक है, और उसको यूज़ करते रहो। कहीं डाटा खराब निकला कि ये मतलब गड़बड़ कर रही है, तो उस टाइम आपका मार्केट ऑथराइजेशन बंद हो जाएगा, ठीक है। इससे भी ऊपर होता है एक फुल मार्केट ऑथराइजेशन, फुल उसके बाद मार्केट ऑथराइजेशन, वो अभी नहीं मिला है, ठीक है। ये इनकी बात थी। I hope कि आप सब बच्चों ने वैक्सीन वगैरह लगवा ली हो।
मैंने दो डोज तो लगवा ली हैं। मैं सर्बिया में था तो वहाँ फाइज़र लग रही थी, तो मैंने फाइज़र की दो डोज लगवा ली थी पिछले साल स्टार्टिंग में, मार्च में शायद या जून में। अभी उसका बूस्टर डोज भी चल पड़ा, आप तो तीसरी डोज भी कह रहे हैं लगवा लो, पता नहीं क्या करें, कितनी लगवानी पड़ेंगी। ग्रीष्मकालीन मतलब, ग्रीष्मकालीन मतलब गर्मियों की बात हो रही है, अभियान के लिए कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन national conference on agriculture for summer campaign का दूसरा नाम क्या है? इसमें से बताना है आपको। कोई सम्मेलन हो रहा है, सम्मेलन में कौन होगा? सम्मेलन में मंत्री संतरी आएंगे, अधिकारी आएंगे, कृषि वैज्ञानिक एग्रीकल्चर साइंटिस्ट आएंगे, कुछ कंपनी आएंगी एग्रीकल्चर से रिलेटेड, वो भाग लेंगी, डिस्कशन करेंगी क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो ये नेशनल लेवल का है, इसका मतलब बाहर से नहीं आएंगे लोग, हम मान के चलें ये। अगर आ भी जाएंगे तो हम रोक नहीं सकते उनको, वहाँ खड़े हो जाएं, है ना। मान के चल सकते हैं कि नेशनल लेवल का है तो भारत के लेवल का ही है, इसमें भाग लेंगे। विदेशी कंपनियां जो भारत में होती है यहाँ पे, जिनके हेडक्वार्टर ऑफिस होते हैं, वो तो खैर भाग ले ही सकते हैं नेशनल में भी, ठीक है। तो इसमें इसका दूसरा नाम क्या रखा गया है? इसका दूसरा नाम रखा गया है जायद सम्मेलन। रबी होगा, रबी नहीं होगा, रबी और खरीफ और जायद। तो इसमें से इसका नाम रबी कौन सी फसलें होती हैं जो आपकी होती हैं सर्दियों में, जैसे आपकी होगी गेहूं। खरीफ फसल कौन सी होती है जो होती है आपकी गर्मी में, जैसे आपका हो गया कॉटन, ठीक है बच्चों। और जायद कौन सी फसल होते हैं? जायद फसल, जायद फसलें, जायद फसलें होती हैं। अब एग्जैक्ट तो मैं साइंटिस्ट नहीं हूँ कि आपको सही सही डेफिनेशन लंबी चौड़ी बता दूं, साइंटिस्ट बनना भी नहीं है, मोटा मोटा अंदाज़ा रख लो जो मानसून में होती हैं, या यूं कहो कि जो सर्दी और गर्मी के बीच में, खरीफ और इसके बीच में होती हैं, ठीक है। जैसे आपका लगा लो तरबूज है, तरबूज उस टाइम होता है, करेला है, ककड़ी है, खीरा है। ये जो फसलें क्या कब लगाते हो आप? जनरली ये आप अप्रैल में नहीं लगाते, जब आपका क्या होता है, कॉटन का सीज़न होता है, ठीक है ना, गर्मी आती है तब नहीं लगाते। कॉटन तो लगाते हो अप्रैल में, ये नहीं लगाते क्योंकि ये इसमें पानी बहुत होता है। इनमें क्या होता है बच्चों, पानी बहुत होता है, तो पानी उस टाइम अगर लगाओगे ना तो गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही होती है, तो उस टाइम खैर लगाते भी हैं अब लोग महंगा बेचने के लिए, सब चीज़ें करते हैं आजकल जुगाड़। जनरली उनको लगाने का टाइम ये नहीं होता और इतनी अच्छी क्वालिटी की पैदा भी नहीं होती उस टाइम। वो हर चीज़ अपने मौसम में ही अच्छी होती है, ठीक है ना। तो ज़्यादा गर्मी के कारण उस टाइम नहीं लगाते, तो फिर वो मानसून के टाइम लगाते हैं क्योंकि बरसात बरसात काफ़ी होती है, टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाता है। दूसरी बात, उस टाइम नमी बहुत ज़्यादा होती है वो, ठीक है ना। मौसम में आपने देखा होगा नमी ना, हुमस जैसे पसीना बहुत आता है, तो नमी मौसम में भी ज़्यादा होती है, धरती में भी नमी ज़्यादा होती है, तो उस कारण ये फसलें अच्छी होती हैं। तो जायद फसल या जायद सम्मेलन इसका नाम रखा गया है। इन पर डिस्कशन इसी पे ही होगा कि तीन फसलें होनी चाहिए, किसानों की इनकम बढ़ाओ, ठीक है। तो जो खरीफ की फसलों के बाद ना आप कुछ बो के थोड़े से सीजन के लिए ये सब फसलें भी कुछ कर लो तो इनकम बढ़ जाए, ठीक है। दीपक बिल्कुल सही, मैंने ये काटी भी हुई हैं ये फसलें, ठीक है, खरीफ और रबी की। हाँ नितेश बिल्कुल सही, ठीक है, चलते हैं आगे। अच्छा दीपक, आप कल बता रहे थे मुझे, मैंने आपका सजेशन पढ़ा कि मैं थोड़ा तेज़ तेज़ कराऊं। आज बताओ कि स्पीड पहले कल से थोड़ी तेज़ है या थोड़ी सी और करने की ज़रूरत है? निसंकोच, कोई संदेह नहीं होना चाहिए। आप कमियां फुल लाइव कमेंट में बताओ, कमियां क्लास के बाद कमेंट में बताओ, टेलीग्राम पे बताओ, मुझे कोई उसको बुरा नहीं लगेगा, मैं सच बताऊं, क्योंकि मेरा उद्देश्य यही है कि आपका फ़ायदा ज़्यादा हो, वो क्लास बेटर है। तो उसमें आपने बताना है क्लास को और बेहतर बनाने के लिए। आप भी खूब सजेशंस वगैरह कमेंट में लिखो, क्योंकि आपकी नॉलेज, रिवीजन सब कुछ होगा। तो आपने कमेंट में बताना है ये स्पीड के बारे में, बाकी बच्चे भी सुझाव दें कि कितना सा और बढ़ाना है, कुछ भी, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए ये देखिए, कौन सा देश 2022 शीतकालीन ओलंपिक का मेज़बान, मेज़बान क्या होता है? मेज़बान भी कोई प्रोग्राम हो रहा है, ठीक है, मान लो कि कोई इंगेजमेंट वगैरह हो रही है, कोई फंक्शन हो रहा है कहीं भी, तो उस फंक्शन की मेज़ कहाँ पे डलेगी, ठीक है। वैसे तो मेज़बान आप जानते ही हो, किसी को ना पता हो तो आसान भाषा में बता रहा हूँ, उसकी मेज़ कहाँ पे डलेगी। इस ओलंपिक की मेज़ जो है, मेन मेज़ जो टेबल, मतलब जहाँ बैठ के काम स्टार्ट होगा, वो कहाँ पे डलेगी, मतलब जहाँ पे वो होगा, सिंपल सी बात ये है, ठीक है। मेज़बान कौन सी कंट्री है जो करा रही है अभी शीतकालीन? अब शीतकालीन क्या हो गया, ओलंपिक तो अभी अभी तो खत्म हुआ था, 2020 में ओलंपिक होना था, कहाँ पे होना था? टोक्यो में, हो नहीं पाया। क्यों नहीं हो पाया? कोरोना के कारण। फिर क्या आया बच्चों आपका आया 2021, 2021 में ये हो गया जैसे तैसे करके, ठीक है। तो नीरज चोपड़ा उसमें गोल्ड मेडल ले आया, और भी भारत के कुछ मेडल्स आए उसमें, पैरालंपिक भी हो गया वहाँ पे, ठीक है। हाँ, जहाँ आयोजित किया जाए, ठीक है, वेरी गुड दीपक, ठीक है। क्लास टाइम पर स्टार्ट कीजिए, नितेश का बहुत ही अच्छा सुझाव है भाई। नितेश आपका सुझाव मैं बिल्कुल मानूंगा, मैं पंक्चुअलिटी में बिल्कुल ख़राब हूँ। मन्नू मैम की खास बात है, वो हमेशा आ, सही स्टार्ट करते हैं क्लास को टाइम पे। मेरी क्या रहती है पता है, मैं हमेशा थोड़ा सा मस्त सा रहता हूँ, मुझे लगता है कि अरे छः पचपन हुए हैं, ठीक है अभी तो पाँच मिनट पड़े हैं, हो जाएगा। छः अट्ठावन पे कई बार मैं आता हूँ रूम में, सिस्टम स्टार्ट किया, बोला दो मिनट में कर ही देंगे, फिर वो पीडीएफ वगैरह सेट किया, पेन ड्राइव में डाला, यहाँ डाला, इसको किया, ओबीएस स्टार्ट किया, कैमरा स्टार्ट किया, टीवी कमेंट के लिए स्टार्ट किया, उसके बाद ओबीएस से यूट्यूब पे गए, क्लास स्टार्ट की, और इतने चक्कर में फिर लगा सवा सात हो गई ये तो। तो मेरी ये ये प्रॉब्लम है थोड़ा सा, मुझे लगता है दो मिनट में हो जाएगा, पर होता नहीं है। चलो मैं आगे से क्या स्टार्ट करूँगा कि छः पैंतालीस पे मैं स्टूडियो में आ जाऊँगा सब कुछ स्टार्ट करने के लिए, तो मैं फिर लेट नहीं होऊंगा, ठीक है। नितेश आपके सुझाव पे मैं काम करूँगा। दीपक का कहना था कि मैं थोड़ा स्पीड से पढ़ाऊँ, उस पर मैं काम करूँगा।
दूसरी बात एक और, दीपक ये कह रहा था कि क्वेश्चन कराने के बाद ना मैं थोड़ा सा गैप लूँ ताकि आंसर आप बच्चे दे पाओ, सीधा ही मैं आंसर ना दे दूँ, ठीक है ना। आप आंसर दे दो फिर मैं पढ़ाऊँ। तो अगर मैं वेट करूँगा आपके आंसर का, तो क्योंकि इसमें क्या है कि क्लास वैसे ही दस सेकंड लेट जाती है, जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ वो दस सेकंड बाद आपके पास जाता है, और फिर आप आंसर दोगे बीस सेकंड, आप दस सेकंड आप लोगे तो तीस सेकंड तक मैं वेट करूँगा यहाँ पे, तो क्लास तो और धीरे हो जाएगी। और दीपक कह रहे हैं थोड़ा तेज़ पढ़ाओ सर, तो वो मुझे बताना मैं इसको कैसे मैनेज करूँ, ठीक है। आप बच्चे तो जानते हो, बाकी टीचर्स को भी देखते हो। आ, मीता दीदी कैसे हैं आप? डीबी मुझे छोटा सा बच्चा दिख रहा है। जो मीता दीदी हैं वो हमारे मुकेश सर हैं जो मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं, उनकी बड़ी सिस्टर हैं, और ये नर्स हैं यहाँ पे शायद करनाल में, हरियाणा में, ठीक है। बहुत ही एक नोबल कोज करते हैं, आपको पता है जो भी पेशेंट हॉस्पिटल में जाते हैं तो डॉक्टर और नर्स का काम मतलब वाकई बहुत एक दूसरे भगवान का होता है, हम मान के चलते हैं ना, जान बचाना उससे बड़ी बात क्या होती है ना। तो बहुत ही अच्छे हैं दीदी। आ, चीन की राजधानी बीजिंग में होंगे, दीपक भी सही कह रहा है। आ, मन्नू मैम तो टाइम की भाई उनका तो ऊपर नीचे नहीं होता एक दो मिनट भी, बिल्कुल सही कह रहे हो। आठ बजे क्लास है तो आठ एक भी नहीं होता उनका तो, हाँ ये बात तो सही है। और वो मिस भी नहीं करते, मैं मिस कर देता हूँ क्लास। सचिन गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप और किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं बच्चे ये भी बताइएगा, और सोनू आप भी बताइएगा अपनी पढ़ाई और तैयारी के बारे में। खैर विंटर ओलंपिक में आ जाते हैं। ये विंटर ओलंपिक क्यों स्टार्ट हुआ? तो जो मेन ओलंपिक होता है जो टोक्यो में हुआ, जो बहुत फेमस होता है, ऐड आती है, सब कुछ होता है, क्योंकि ये फरवरी में हो रहा है, ये चार फरवरी से विंटर ओलंपिक। कितने दिन बचे हैं? चार ही दिन बचे हैं, और आपने कोई टीवी वगैरह में कुछ देखा भी नहीं होगा, तो इसकी चर्चा क्यों नहीं है और इसकी चर्चा क्यों है समर ओलंपिक इतनी ज़्यादा? समर ओलंपिक आपका अठारह सौ छियानवे में बहुत ही बढ़िया तरीके से और हर चार साल में एक हो रहा है, बड़ी सी कवरेज होती है। विंटर ओलंपिक जो है इसके नाम से पता लगता है सर्दी, विंटर का मतलब क्या हो गया? सर्दी, और सर्दी में क्या पड़ती है? कई जगह पे बर्फ़ पड़ती है, तो आप इसको आइस ओलंपिक भी कह सकते हो, आइस ओलंपिक। और इसमें जो इवेंट होते हैं वो आइस इवेंट होते हैं, आइस स्पोर्ट्स इवेंट। बर्फ़ के ऊपर मान लो दौड़ना, जो स्कीइंग करना, ये सब जो इवेंट्स होते हैं ना आइस से रिलेटेड, और भी बहुत सारे खेल होते हैं, तो आइस से रिलेटेड इवेंट्स होते हैं इसमें। बर्फ़ ओलंपिक कह लो, स्नो ओलंपिक अगर याद रखने के लिए आप जाना चाहते हो तो वो होते हैं सिर्फ। इनकी शुरुआत उन्नीस सौ तेईस पता नहीं चौबीस के आसपास हुई थी। कहाँ से हुई थी? फ्रांस से हुई थी पहली बार। उसके बाद ये हर चार साल में होता जा रहा है। और इसमें कई वैज्ञानिक ये कहते हैं कि पानी की बहुत बर्बादी होती है, पानी से आइस बनाई जाती है, है ना। हर टाइम तो बर्फ़ होती नहीं, हर कंट्री में तो बर्फ़ होती नहीं है, तो वहाँ पे अगर आयोजित करोगे तो बर्फ़ का प्रबंध तो करना पड़ेगा आपको, और कितने बड़े स्केल पे, तो बड़ा बड़ी पानी की बर्बादी है, ये वो ये भी रहता है, पर चल चल रहा है ये मतलब। तो ये चाइना में हो रहा है, चीन में चार फरवरी से ये आपका स्टार्ट हो रहा है, ठीक है बच्चों।
डी ट्रिपल एस बी और सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं तो इसके लिए बता दूं, एक अब फरवरी से आचार्य बैच ankit जी लॉन्च कर चुके हैं, एक फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा। तो टीचिंग बाय rojgar with ankit पे उसकी काफ़ी क्लासेस चलेंगी। तो मैं मेरी तरफ से बेस्ट विशेस कि आप उसमें सिलेक्ट हों। और डी ट्रिपल एस बी के लिए बता दूं मैं कि मुकेश सर जो Padhai Ki Baat पे यहाँ पे मैथमेटिक्स पढ़ाते हैं, उनका सिलेक्शन जो है वो मैथ टीचर में और साइंस टीचर में, दो दो में हो चुका है, मैथ टीचर और साइंस टीचर में, ठीक है ना। तो आप उनसे भी राय ले सकते हैं उनकी क्लास में कमेंट करके या कैसे भी। और मन्नू मैम हैं, वो भी डी ट्रिपल एस बी में सिलेक्टेड हैं। मन्नू मैम का स्कोर शायद 154 था 200 में से, आ, 2000 पता नहीं कितने में सिलेक्ट हुए थे वो, 16 में या ऐसा कुछ मुझे याद नहीं आया, 15-16 में। और उनकी रैंक जो थी थर्ड रैंक थी पूरी दिल्ली में, थर्ड रैंक से वो सिलेक्टेड हुए थे। तो उनसे भी आप राय ले सकते हैं कमेंट्स या किसी के माध्यम से, ठीक है। आ, <laughs> दीदी मैं तो बेस्ट कहाँ हूँ, बेस्ट तो एक ऐसा लेवल होता है ना डिग्री का, गुड बेटर बेस्ट, तो वहाँ पहुँच गए फिर तो सुधार की गुंजाइश ही ख़त्म हो गई। तो बेस्ट तो होना भी नहीं चाहिए, सुधरते रहना चाहिए आदमी को, कमियाँ निकालते रहना चाहिए धीरे धीरे। हाँ, बेटर होने की कोशिश करेंगे इसमें थोड़ा सा, ये आपका बड़प्पन है, आप कह रहे हैं। अब तो आचार्य ही बन के मानेंगे। हाँ <laughs> आचार्य बनिए आप लोग, ठीक है। Current Affairs कभी याद हो ही नहीं सकते नितेश, Current Affairs, ठीक है ना। इतने सारे डाटा याद कैसे करोगे आप, है ना। आप एक बात बताओ, आप साइकिल चलाते हो, क्या याद करना पड़ता है आपको? रोटी बनाते हो मान लो, पता नहीं आप बनाते हो नहीं बनाते हो, तो आपको याद रखना पड़ता है कि यार 2 साल रोटी नहीं बनाई तो भूल ही जाऊंगा मैं, या रोटी खाना भूल जाऊंगा शाम को अगर मैंने रट्टा ना मारा तो, सुबह रोटी खा के निकला हूँ, दिन में 2-4 बार रिवीजन ना की उसकी रोटियों की, या लंच ना किया तो शाम को मैं रोटी खाना ही भूल जाऊँगा। नहीं भूलते ना, जो काम हम करते हैं वो नहीं भूलते। सिंपल सी बात है, Current Affairs को जियो, याद मत करो। न्यूज़ देखो इसलिए नहीं कि आपका सिलेक्शन होना है, आदत डालो उसकी। आदत कभी नहीं भूलते। आदत आपको साइकिल चलाने की है वो भी नहीं भूलोगे, आदत आपको मतलब लेट नाइट सोने की है या आपको फिल्में देखने की है वो भी नहीं भूलोगे, आदत चोरी करने की हो किसी को बुरी तो वो भी नहीं छूटती। तो आदत डालो ना, आप आदतों में रहो उसके, न्यूज़ सुनो, थोड़ा न्यूज़पेपर भी देखो, कोई क्लास देख ली, बस। याद करने का तो सोचो ही ना, जस्ट उसके गो थ्रू होते जाओ, बस गो थ्रू, ठीक है। ये मत सोचो कि याद रहेगा या नहीं रहेगा, वो दिमाग से निकाल दो। ये दिमाग में बैठा लो, याद करना ही नहीं है मुझे, कोशिश ही नहीं करूंगा मैं याद करने की, बस खत्म बात।
ठीक है, थैंक यू दीपक, मैं कोशिश करूंगा बेटर से बेटर करने की। आप सुझाव आपके जो आएंगे वो बड़े काम के हैं। धीरज गुड मॉर्निंग, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं, किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, कहाँ से हैं, इस बारे में अपनी जानकारी बताइएगा। बीटिंग द रिट्रीट, इसका आंसर दे ही दीजिए भाई, ठीक है। बीटिंग द रिट्रीट क्या है? देखो पहले युद्ध हुआ करते थे, अब मैं नहीं कहूँगा कि युद्ध नहीं होते, कम होते हैं। युद्ध हुआ करते थे तो फिर पहले वाले युद्ध जो थे ना वो संध्या के समय रुक जाया करते थे, सब्र वाले लोग थे। आजकल तो रुकता नहीं है युद्ध, रात को भी चलता है क्योंकि लाइट वाइट की व्यवस्था होगी, पहले लाइट नहीं होती थी, ठीक है। तो संध्या के समय क्या बजता था बताओ भाई? बिगुल बजता था, और बिगुल बजते ही युद्ध रुक जाते। तो इसी को बोलते हैं बीटिंग द रिट्रीट, ठीक है ना। शाम को जो बिजुल बिगुल बजने के बाद युद्ध रुक गया उसको बोलते हैं बीटिंग द रिट्रीट। इसमें एक आपको उदाहरण याद आता होगा, अर्जुन का नाम याद आता है? अर्जुन का, और किसका नाम? जयद्रथ का। अब जयद्रथ का जयद्रथ का हाथ था अभिमन्यु को मारने में। अर्जुन ने कसम खाई कि अगर आज संध्या तक मैंने खत्म नहीं किया जयद्रथ को तो मैं अपने प्राण त्याग दूंगा। उन्होंने सोचा अभिमन्यु गया ये भी चला जाएगा, बढ़िया, जयद्रथ को बाहर ही मत निकालो। जयद्रथ छुप के बैठ गया। अर्जुन ने कोशिश की, बात नहीं बनी। संध्या के समय सूरज जब डूब रहा होता है ना, तो कृष्ण जी ने पता नहीं क्या किया कि उनको लगा कि सूरज डूब गया। जयद्रथ बाहर निकला भी, अब तो अर्जुन मरेगा। एकदम से फिर सूरज दिखा डूबता हुआ और तुरंत तीर मारा और जयद्रथ को मार दिया। तो वो है बिगुल बजने वाला था, वो बिगुल बजा रहे थे या बज चुका था, आपने कहानी सुनी हो तो बिगुल युद्ध का बज रहा था और उस टाइम उन्होंने उसको मारा था। तो ये होता है बीटिंग द रिट्रीट। तो वैसे ही जो हमारा गणतंत्र दिवस है 26 जनवरी जो मनाया जाता है ना, जो समारोह होता है, समारोह का क्या करना पड़ता है बच्चों? समापन भी करना पड़ता है समारोह का ना। समारोह हमने किया 26 जनवरी को, 29 जनवरी को क्या करते हैं हम, इसका समापन करते हैं। प्रथा चली आ रही है पुराने टाइम से। उनतीस जनवरी को इसका समापन समारोह जो होता है तो उससे जस्ट पहले ये बीटिंग द रिट्रीट होता है, ठीक है ना। बिगुल बजाना आपका विजय चौक पे होता है, ये विजय चौक राष्ट्रपति भवन के आगे जो है विजय चौक, उस पे ये होता है। और विजय चौक कहाँ पे है? दिल्ली में, राष्ट्रपति भवन के आगे। तो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। किसी ने दिया है आंसर ये? इस बार तो मैंने बहुत वेट किया, किसी ने आंसर ही नहीं दिया। कुन्नू नमस्ते, जीतू गुड मॉर्निंग। ये करंट कहाँ काम आएगा? ये जो करंट है ना, देखो ये करंट बिजली वाला तो है नहीं कि चलो आपके घर में काम आ जाएगा, बिजली बिल कम हो जाएगा, ठीक है ना। बट हाँ, आपके जो एग्ज़ाम है उसमें काम ज़रूर आ जाएगा, क्योंकि Current Affairs ऐसा नहीं है कि ये एसएससी का अलग है जी, टीचिंग का अलग है जी, बहुत सारे एग्ज़ाम, करंट किसी का नहीं होता। ये बात मैं बता दूं आपको। एग्जामिनर जो होता है वो अपनी मर्जी से कोई भी चीज़ न्यूज़ की डाल देगा, डाल दी उसने।
सुपर टेट की, अच्छा मन्नू के शिष्य हैं धीरज, अच्छा डीपी भी लगा रखी है, अरे वाह। जयद्रथ ने लात मारी थी अभिमन्यु के मृत शरीर पर, तभी उसका अंत किया अर्जुन ने। हाँ वेरी गुड, ठीक है। तो बात यह है कि Current Affairs तो कहीं से भी न्यूज़ डाल देगा, तो इसका सही तरीका क्या है, Current Affairs की कोई क्लास देख लो आपको जो अच्छी लगे। मैं नहीं कहता कि मेरी ही देखो, किसी की भी अच्छी लगे वो देख लो आपको क्लास, ठीक है। ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, मेरे को ये ये देखना पड़ेगा, चार क्लासें देखनी पड़ेगी, ना ना, जो अच्छी लगे वो देखो। एक क्लास देख लो, काफ़ी है Current Affairs की रोज़। दूसरा, न्यूज़पेपर पर थोड़ी सी नज़र मार लो, उसमें ये नहीं पढ़ना कि गड्ढे में जीप गिरी, चार घायल, ये घायल, वो नहीं। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि Current Affairs में क्या आता है पेपर देते हो तो। मेन मेन सरसरी निगाहों से देख लो, नाम एक एक याद करने की जरूरत नहीं है, नाम याद रहता नहीं है, सिर्फ पढ़ लो उसके, गो थ्रू हो जाओ वहाँ से। और खबरी ऐप डाउनलोड कर लो, एंड्रॉयड का ऐप है, पाँच सात मिनट की न्यूज़ रोज़ बताता है वो, क्योंकि आज तक वगैरह पे जाओगे सारा दिन खराब हो जाएगा, सर में दर्द और हो जाएगा, आंखों पे चश्मा चढ़ जाएगा। तो रेडियो वगैरह पे, एफएम वगैरह पे कहीं न्यूज़ सुनने की आदत डालो, आदत कह रहा हूँ, मिस नहीं करना। कभी कभी सुनोगे उससे कोई फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है। तो सभी में काम आ जाएगा। सुपर टेट में भी Current Affairs आता है, एसएससी, रेलवे, लगभग हर जगह Current Affairs आपका आ जाता है। और जनरल स्टडीज़ भी तो होती है इससे, कौन सी चीज़ कहाँ है, जीएस भी तो कवर हो जाता है Current Affairs में काफ़ी हद तक, ठीक है। धीरज क्लास मैं लेता हूँ सुबह सात बजे, सुबह सात बजे हम रोज़ इस क्लास में मिलेंगे। आप चाहें तो हम इसमें डिस्कस किया करेंगे। बट आप बच्चों को क्या करना है, आप बच्चों को इसमें खुद आंसर देने हैं। जैसे मैं बोलूँगा बीटिंग द रिट्रीट, जैसे जयद्रथ, ये एग्जाम्पल्स आपने आपने भी बहुत सारे देने हैं, इससे आपकी रिवीजन होगी। पार्टिसिपेशन टू वे होना चाहिए, मैं पढ़ाऊँ आप सुनते रहो, नहीं मैं पूछूं ये आंसर दे दिया उससे काम नहीं चलेगा। आप ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट बोलो, मैं फ्रांस बोलूँगा तो आप फ्रांस के खिलाड़ी का नाम, राजधानी का नाम, जो मन में आए लिखो, गलत आए गलत लिखो, उसको फिर हम करेक्ट करेंगे। मेलबर्न, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी नहीं है, राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया एक रेगिस मरुस्थली है एक तरह से मानो, उसमें तीन चार जो सिटी है वो समुंदर के किनारे पे हैं, जिसमें सिडनी आ गया आपका, मेलबर्न आ गया, पर्थ आ गया, कैनबरा आ गया, ये गिनी चुनी सिटीज़ हैं, बाकी सारा रेगिस्तान है, कोई गांव वाँव उसमें नहीं होते, ठीक है। तो उसमें से मेलबर्न भी एक सिटी है, और उसमें ओपन टेनिस, मेलबर्न में वो अपने क्रिकेट का भी मैच होता है। ओपन टेनिस का खिताब ऑस्ट्रेलियन ओपन जो होता है, ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसका खिताब वो भी युगल वाला, मिश्रित युगल मतलब क्या हो गया, युगल मतलब उसमें दो खिलाड़ी खेलेंगे, दो पुरुष खेलेंगे, ठीक है। वो खिताब किसने जीता, दो महिलाएं मिलकर खेलेंगी, वो युगल हो गया। मिश्रित युगल एक महिला एक पुरुष होगा और उनके सामने भी एक महिला एक पुरुष होगा, वो खेलेंगे। वो जीता है किस देश की है ये, क्रिस्टीना मलादेनोविच, और क्रोएशिया की है, क्रोएशिया का लड़का है ये इवान डोडिक, इसने जीता है। तो ये तो क्रोएशिया की क्रिस्टीना मलादेनोविक किसकी है, ये तब ध्यान रहेगा बच्चों जब आप रेडियो सुनते रहेंगे ना ऐसे, तो उसमें बोलेगा क्रिस्टीना फलाने की, उसने ये जीत लिया वो जीत लिया, इनको याद थोड़ी कर पाओगे ऐसे नाम, बस सुनोगे उससे। अखबार में बड़ी बड़ी फोटो आएगी, अगर अखबार में जो फोटो आती है उसकी क्रिस्टीना की, ठीक है, बाय the way मान लो आप फोटो से थोड़ा नीचे देख पाए तो उसका नाम भी लिखा होता है, ठीक है ना, क्रिस्टीना मलादेनोविक, तो थोड़ा सा नाम देख लिया, उस सारी स्टोरी को पढ़ने की जरूरत नहीं है। छः जीरो से हराया, दो चार से हराया, वो पिछड़ रही थी, तीसरे राउंड में उसने एकदम बाजी पलट दी। नहीं नहीं नहीं, मोटा मोटा गो थ्रू हो जाओ, ठीक है, तो उससे आपका काम चल जाएगा। ये फ्रांस की है महिला जो है रहने वाली। और कभी कई बार ना जो पुरुष खिलाड़ी होते हैं वो मैच जीतते हैं तो उनका भी देख लिया करो फोटो वोटो, उनकी भी जानकारी ले लिया करो, उनसे भी रिलेटेड जीके का क्वेश्चन आ जाएगा। ये खैर महिला का था। हाँ मैं इंडिया आ गया हूँ धीरज, अभी जनवरी में ही आया था मैं इंडिया। कमेंट शायद ऊपर चला गया किसी का, मुझे ध्यान नहीं। दीपक दोबारा लिखना कमेंट यार, आप क्या कह रहे थे, आपका कमेंट एकदम से ऊपर चला गया। सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति ऑस्ट्रेलिया में है, वेरी गुड, हाँ ऐसी चीज़ें लिखो। <laughs> जीतू को मज़ा आ रहा है करंट में, हम कोशिश करेंगे और मज़ा आए, ठीक है ना। आप टेंशन ये मत लेना टाइम की स्पीड से स्पीड में फिर वो मज़ा वो किरकिरा कम हो जाता है। क्वेश्चन बेशक मैं कम कराऊं पर उसमें क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन में भी पचास हम इन्फॉर्मेशन ले लेंगे, कोई बात नहीं। ऑस्ट्रेलियन ओपन भी हुआ था, उसमें महिला एकल में असेल बर्टी और पुरुष एकल में राफेल नडाल ने, अरे राफेल नडाल पे कितना विवाद चला, बोला कि तूने वैक्सीन नहीं लगाई हुई तो तुझे भागे नहीं लेने देंगे, बड़ा विवाद चला, उसको उसको डिटेन कर लिया था वहाँ पे, पर वो भी आसानी से मानने वाला नहीं था और बंदे ने जीत के दिखाया। नहीं राफेल नडाल पे नहीं चला था, वो उस पे चला था, क्या नाम है, जोकोविच पे, जोकोविच पे, हाँ उसका तो पता नहीं मतलब क्या रहा उसका, सॉरी मैं नाम में कंफ्यूजन हो गया था क्योंकि सर्बिया से आया हूँ ना, सर्बिया का जोकोविच है। तो दीपक दसवीं का फ्रांस, सर जी बहुत अच्छा समझा रहे हो, थैंक यू. नितेश तीस जनवरी, तीस जनवरी इसका आंसर बता रहे हैं, वेरी गुड। अच्छा महात्मा गांधी जी का शहीद शहीद दिवस तीस जनवरी को मनाया जाता है। महात्मा गांधी की जो मृत्यु हो गई थी, जिनको नाथूराम गोडसे ने गोली मारी थी। हाँ अनिल चहल, हाँ सर्बिया प्लेयर। अरे हम हमारे वहाँ पे ना घर के पास एक बहुत दीवार पे पूरे पे नो, नोवाक जोकोविच की फ़ोटो लगी हुई है, उसकी एकेडमी है, उसका रेस्टोरेंट है, मतलब बहुत अच्छा बंदा है। एक इंडियन फैमिली चली गई थी उनके रेस्टोरेंट पे, कुदरती वो भी आया हुआ था, इतना बड़ा प्लेयर है, उसी के रेस्टोरेंट पे खाना खाने गई थी, तो ऐसा नहीं है कि मिलेगा नहीं, और बड़े अच्छे से मिला, बैठ के बात की उसने उनसे, फिर वो फैमिली मुझे बता रही थी, बहुत ही डाउन टू अर्थ बंदा है।
और नंबर वन रैंक है शायद उसकी, नंबर वन नंबर टू रहता है इसमें। निते, नितेश को क्या कह रहे हो सर? ये बोल रहे थे कि हमको जो पता है उसे नोट नहीं करेंगे, जो नहीं पता उसे नोटबुक में नोट कर लिया करेंगे। हाँ, नोटबुक में लिख लो, मैं ये नहीं कहता कि वो लिख के कॉपी बनाओ बाद में रट्टा मारना, उसका लिखने से ही याद ज़्यादा रहता है, उसको बाद में पढ़ने की, चलो आपको मन करे तो पढ़ लेना, बाद में मत भी पढ़ोगे ना, नोटबुक में लिखते हो ना आप जो चीज़ वो ज़्यादा याद रहती है, ये ध्यान रखना आप। ट्वेंटी ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं नोवाक। नोवाक जोकोविच ग्रेट पर्सन है भाई। तो शहीद दिवस सब बच्चे बता ही चुके हैं तीस जनवरी को, इसमें कुछ बताने वाला है नहीं, गोडसे को भी आप जानते हैं। पीडीएफ में ये देख लेना, विश्व कुष्ठ रोग दिवस याद नहीं करना है, पहले भी बता रहा हूँ मैं आपको, बहुत ज़्यादा काम याद करने का नहीं दूंगा, सिर्फ जस्ट नज़र मार लेना और इस उद्देश्य से नज़र मारना जैसे आप कहानी पढ़ रहे हो। याद रखने के जैसे माइंड यूँ भारी सा करके रखते हैं ना, कुष्ठ रोग तीस जनवरी, कुष्ठ रोग ये वो, ऐसे नहीं पढ़ना है, जस्ट एक नज़र मारना है, याद तो वैसे भी नहीं रहना, मैं बता देता हूँ। आराम से पढ़ोगे ज़्यादा याद रहेगा, ऑप्शन में जाते ही निशान लगा दोगे, और यूँ पढ़ोगे तो कम याद रहेगा। अच्छा, राफेल नडाल वन पे है, इक्कीस ग्रेड स्लैम, ये कर देगा बंदा, ये जो है ना, ये मैं वैसे मेरी असेसमेंट गलत हो सकती है, पर राफेल नडाल को पार करेगा ये नोवाक जोकोविच, मैं बता दूं, क्योंकि ये हर जगह जीत जाता है। राफेल का कुछ कुछ जगह पे मतलब ज़्यादा होल्ड है, जैसे आ, फ्रेंच ओपन में उसका एक है, तो वैसे। अच्छा, जीतू कह रहे हैं नीतीश मेरे फ्रेंड हैं सर, ये पागल है। <laughs> सभी पागल क्यों कह रहे हैं नीतीश को? विश्व विश्वासघात दिवस तीस जनवरी को नाथुराम गोडसे के लिए। वैश्विक परिवार दिवस डीआरडीओ एक जनवरी को, तीन जनवरी को सावित्रीबाई फूले, इनका योगदान बहुत था शिक्षा में। विश्व ब्रेल दिवस चार को, प्रवासी भारतीय दिवस जो भारत के प्रवासी मतलब बाहर रहते हैं फिर भी इंडिया में बहुत कंट्रीब्यूट करते हैं इंडिया के लिए, तो उनको सम्मानित भी किया जाता है उस दिन, ठीक है ना। विश्व हिंदी दिवस दस जनवरी को मनाया जाता है, पर राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो हमारा भारत का है वो चौदह सितंबर को मनाया जाता है, क्योंकि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की ऑफिशियल लैंग्वेज बनी थी हिंदी। अच्छा, पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की पुण्यतिथि ग्यारह जनवरी को, ताशकंद में उनकी डेथ हुई। इस पे भी विवाद है कि उनको मरवाया गया था। सर हम आपकी क्लास लेते हैं, जो पता होता है उसे नोट नहीं करते। हाँ बिल्कुल, जो पता होता है उसको तो बार बार, मैं तो खुद कहता हूँ कि जो ना आता है उस पर ध्यान रखा करो, रिवीजन भी उस चीज़ की करो जो नहीं आती आपको। जो क्वेश्चन आते हैं उनको छोड़ दो, जो आज आते हैं वो कैसे भूल जाओगे एग्जाम में, तो वो तो उस टाइम भी आ जाएंगे आपको, है ना। वरना आप बहुत ज़्यादा कंटेंट इकट्ठा कर लोगे तो रिवीजन किस चीज़ की करोगे, रिवीजन उसकी करो जो नहीं आता है। Raj good morning. Youth power for nation building, अच्छा स्वामी विवेकानंद का जन्म बारह जनवरी। सशस्त्र बल, सशस्त्र सीमा बल ऐसा कुछ होना चाहिए, ये चौदह जनवरी। पंद्रह को मौसम विज्ञान आ गया, थल सेना पंद्रह को आ गया। आपदा बल एनडीआरएफ, जो कोई भूकंप वगैरह कुछ भी आ जाता है तो वो बल जो है अठारह को आ गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बाईस जनवरी को आ गया। तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस, इनके लिए इन्होंने पराक्रम दिवस की घोषणा कर दी। इनकी मूर्ति विजय आपका इंडिया गेट पे लगेगी। बहुत अच्छा रिकॉग्निशन इस गवर्नमेंट ने दिया है जो कभी मिला नहीं सुभाष चंद्र बोस को, ये अच्छी चीज़ है। राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को आ गया आपका, और 25 जनवरी को वोटर दिवस आ जाता है आपका। अच्छा, वोटर दिवस 25 जनवरी 1950 को आपका इलेक्शन कमीशन बना था जो चुनाव करवाता है, इलेक्शन कमीशन 25 जनवरी 1950 का। तो 2011 में उन्होंने सोचा कि इलेक्स वोट ज़्यादा से ज़्यादा लोग डालें, इसको प्रमोट करने के लिए हम वोटर दिवस ही बना देते हैं, राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2011 में घोषणा की। और इलेक्शन कमीशन बना था 25 जनवरी को, तो इसलिए उन्होंने 25 जनवरी को घोषित कर दिया मतदाता दिवस। ठीक है, 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस है, पर्यटन दिवस भी होता है आपका, 25 को ही होता है क्या शायद, हाँ। पीके का मतलब पागल कुमार तरह नहीं हो। <laughs> अरे बच्चे क्यों पीछे पड़े हुए उसके, ठीक है। खाद्यान्न के भंडारण, संचालन और वितरण में, भंडारण मतलब भंडार कर दिया, संचालन का मतलब क्या हो गया कि भंडार कर दिया, अब वो खराब तो ना हो जाए, वहां पे आपको लोग बिठाने पड़ेंगे, देखते रहें, उसमें कोई दवाई पानी डालते रहें। और वितरण मतलब उसको फिर बांट दो बाद में ना, डिस्ट्रीब्यूशन, बेच दो या बांट दो, बेचना किसी को या फिर गरीबों को राशन में बांटना, दोनों काम में परिचालन दक्षता लाने के लिए सरकार कौन सी प्रणाली शुरू करने जा रही है? इन्होंने ये किया है online storage management, online storage management. Online में क्यों किया इन्होंने, इससे फ़ायदा क्या होगा कि इसमें पता है ना कि FCI food corporation of India जिसके गोदाम होते हैं, उसमें चोरी हो गई, बाद में उस माल को दिखा दिया ये तो ख़राब हो गया है ना, ख़राब हो गया, इसको फेंक रहे हैं और बेच दिया पहले किसी को, तो ये जो गड़बड़ियाँ, इसका माल उसको दे दिया, राशन आपको देना था, ठीक है, दो रुपये किलो के हिसाब से चावल, बोला जी इस बार तो राशन आया ही नहीं, और दे दिया पंद्रह रुपये किलो के हिसाब से मार्केट में। तो ऑनलाइन जिस भी चीज़ को करोगे तो करप्शन आपका कम हो जाएगा, ठीक है ना। ऑनलाइन का उदाहरण आपको आपके संदर्भ के हिसाब से दूं तो सी टेट और यूपी टेट को देख लो आप, ठीक है। मैं विवादों में नहीं पढ़ना चाहता, पर आप एक बात बताओ, सी टेट का एग्जाम ऑनलाइन हुआ, यूपी टेट का ऑनलाइन नहीं हुआ। यूपी टेट पहले कैंसिल हो गया, दूसरी बार जो उन्होंने पेपर बनाया वो पता नहीं उठा के 2017 का बना दिया। अब ऐसे मैं कह नहीं रहा कि ऐसा होगा, पर एक संभावना ये भी तो है ना कि अगर पेपर आप किसी को बेचोगे, दोगे, तो वो लीक कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई पकड़ा जाएगा, पेपर पहुंचाना पड़ेगा। आप फ़ोन पे या किसी को वर्बली बता दो कि 2017 का पेपर आएगा लगभग, ठीक है, एक 2011 में से थोड़ा सा क्वेश्चन आएगा, देख लेना। वो आगे ये बात बता दें ना, तो आपको फोटोकॉपी करनी पड़ी पेपर की, ना व्हाट्सएप पे भेजना पड़ा, लीक भी हो गया, संभावना हो सकती है ना। पर सी टेट का ऑनलाइन है, पेपर कहीं है ही नहीं, सिस्टम में ही आएगा, और इतने पेपर है, कितने लीक करोगे आप? तीस पेपर लेवल वन के हैं, तीस लेवल टू के हैं। तो आप एक बात मानते हो कि करप्शन पे रोक लगती है ऑनलाइन से, तो इसलिए ऑनलाइन स्टोरेज सिस्टम कर रहे हैं ये, ताकि धोखाधड़ी जिसका राशन किसी को बेच दे ये सब ना हो, ठीक है।
चलिए, किस स्वीडिश कंपनी ने, स्वीडन की कंपनी, स्वीडन कहाँ पे है बच्चों? यूरोप में है। यूरोप के भी कौन से पार्ट में है? पश्चिमी पार्ट में, यानी कि वेस्ट यूरोप में पड़ता है स्वीडन। स्वीडन की राजधानी कौन सी है? स्टॉकहोम। स्टॉकहोम। स्वीडन में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, हद से ज़्यादा ठंड पड़ती है, छः महीने से ज़्यादा, मोर देन सिक्स मंथ्स वहाँ पे ठंड होती है, गर्मी कम दिनों में पड़ती है, ठीक है। और तो मुझे ध्यान नहीं स्वीडन के बारे में, तो बहुत फैक्ट्स हो सकते हैं। दीपक सही कह रहे हो, ऑनलाइन से रोक लगती है इस पर। तो किस स्वीडन कंपनी ने भारतीय सशस्त्र बल, ठीक है, सशस्त्र बल हेतु एंटी आर्मर हथियार की आपूर्ति के लिए समझौता किया है? ठीक है, कौन सी कंपनी है वो, इसके लिए समझौता किया इन्होंने? साब बोफोर्स, बोफोर्स याद रख लेना, इसका तो कांड भी होता है एक बार। साब बोफोर्स डायनामिक्स, इस कंपनी ने ये किया है समझौता, ठीक है, ये प्रोवाइड करवाएगी। हैदराबाद साहित्यिक, साहित्य से रिलेटेड है ना, कला से रिलेटेड, जो इसमें म्यूजिक भी हो सकता है, म्यूजिक शायद कम हो इसमें, जैसे कहानियाँ, उपन्यास, शायरी, ये सब साहित्य से रिलेटेड महोत्सव 2022 के लिए अतिथि राष्ट्र कौन है? हैदराबाद की बात कर रहे हो आप। हैदराबाद जो है वो कहाँ पड़ता है? हैदराबाद ये पड़ता है आपका तेलंगाना की राजधानी, तेलंगाना। तेलंगाना से पहले ये राजधानी किसकी थी? आंध्र प्रदेश की थी। आंध्र प्रदेश तेलंगाना से अलग हो गया था 2014 में, और दक्षिण भारत में पड़ता है ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, ठीक है। हैदराबाद बड़ा मल्टीकल्चरल एक शहर रहा है। पहले यहाँ पे हैदराबाद में निज़ाम हुआ करते थे, उनका शासन था, उन्होंने भारत में मिलने से मना कर दिया था। सरदार पटेल ने सेना भेज दी और उनको मिला लिया था, ठीक है। हैदराबाद पाकिस्तान में भी है, सेम नाम से सिटी पाकिस्तान में भी है, सिटी तो अलग होगी, हैदराबाद पाकिस्तान में भी है, ठीक है। और इसमें क्या फैक्ट बता सकते हैं हैदराबाद में हम? चलिए, अब ये सम्मेलन जो है इसमें अतिथि किसको बुला रहे हैं, वो अतिथि राष्ट्र होगा यूके, यूनाइटेड किंगडम, ठीक है। आपको मैंने इतना टाइम दे दिया कि आप आंसर बता सको, और दूसरे फैक्ट इतनी देर बता दिया क्योंकि वेट करूंगा वो तो क्लास का टाइम वेस्ट है ना, मैं तीस सेकंड वेट करूं जब तक आंसर दो, ठीक है। तो ऐसे कर लिया करेंगे, पर आप लोगों ने आंसर फिर भी नहीं दिया। सर आप ये Current Affairs कहाँ से लाते हैं? देखो, मेरे एक दोस्त हैं मेरे साथ जो काम करते हैं, तो वो ये मुझे बना के और प्रोवाइड करते हैं, शायद वो क्लास को सुन भी रहे हों, बहुत ही मेहनती हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, वो मुझे प्रोवाइड करते हैं, उनकी मदद से फिर मैं ये पढ़ा पाता हूँ, वरना बड़ा मुश्किल हो जाए कि ये सब फैक्ट्स मैं ढूंढूँ, इसकी पीडीएफ तैयार करूँ, बड़ा मुश्किल हो जाता है, तो वो ये सब काम करते हैं, ठीक है। स्वीडन की राजधानी में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं, ये मुझे पता नहीं था Deepak, I am not sure कि स्वीडन में दिए जाते हैं। पक्का पता है आपको स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं?
नोबेल पुरस्कार किसी चीज़ पे स्टार्ट हुए थे, मुझे ध्यान नहीं आ रहा कुछ। ऑपरेशन पोलो चला था हैदराबाद को मिलाने के लिए, वेरी गुड, बहुत अच्छा। निज़ाम मराठा मेरे दिमाग में आया था, फिर मैंने सोचा यार कितना ज़्यादा क्यों लेके जाऊँ इस चीज़ को ना। बाजीराव मस्तानी मूवी है, उसमें भी तो आपने देखा होगा, वो निज़ाम के पास जाता है, क्या नाम है, बाजीराव, ये जिसका फ़ायदा अंग्रेज़ों ने उठाया। बिल्कुल निज़ाम ने अंग्रेज़ों का साथ दिया था उस उस चीज़ में, तो इसी वजह से ये दिक्कत हुई थी। अच्छा, Current Affairs बहुत मज़ेदार है, वेरी गुड, इसको और मज़ेदार बनाना है और उसके लिए सुझाव आपने देने हैं, ठीक है। पिछले कुछ वर्षों में कौन सा देश भारतीय अनार के निर्यात को, जो भारत है और भारत का जो क्या है, अनार है, और अनार जो है वो क्या होता है, एक्सपोर्ट होता है। भारत में अनार बहुत ज़्यादा पैदा होता है, तो हम अपना खा खू के और आगे भी एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो सबसे ज़्यादा अनार कहाँ पे जा रहा है, मतलब सिर्फ टॉप पे आ गया, मतलब जल्दी ही, पहले नहीं था तो टॉप पे आ गया। कहाँ ज़्यादा जा रहा है भारत का अनार? देखो चीन में जाने की संभावनाएं आपको पता है कि चीन के साथ रिश्ते, ईरान, जापान, कहाँ ज़्यादा जाना चाहिए आप गेस करो, ठीक है। नोबेल प्राइज एल्फ्रेड नोबल, हाँ एल्फ्रेड नोबल के नाम पे दिए जाते हैं। डायनामाइट का आविष्कार किया था, डायनामाइट का अल्फ्रेड नोबेल ने किया था। वेरी गुड, बहुत अच्छी जानकारी दे रहे। ऐसे भी सभी बच्चे जानकारी दिया करो, कोई भी चीज़ आ जाए ना, हैदराबाद आ गया, अनार आ गया, कोई देश आ गया, तो सब बच्चे लिखो जो भी माइंड में आए हैं, उससे आपका रिवीजन होगा चीज़ों का, है ना, आपकी जीके बहुत अच्छी बन जाएगी उसके बाद। है, सबने लिखना है ये चीज़, कुछ भी आए माइंड में, ये मत सोचना गलत हो जाए तो कोई बात नहीं, बाकी बच्चे सही कर देंगे, मैं सही कर दूंगा, मुझे आता होगा तो। और दूसरी बात, डिलीट विलीट मत किया करो, उसमें टाइम वेस्ट होता है, उससे अच्छा है एक आंसर और दो, कोई बेइज्जती नहीं होने वाली, ठीक है ना। इसमें बेइज्जती वगैरह के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए कि मुझे आया नहीं, मुझे तो खुद नहीं आता, मैं तो खुद पीडीएफ बनवाता हूँ किसी दोस्त से, फिर मैं खुद ये फैक्ट्स लिखता हूँ उसके बारे में, खुद अपने हाथ से गूगल पे सर्च करता हूँ और किताबों में देखता हूँ। ये देखो मैं भी नकल मारता हूँ, मुझे थोड़ी इतनी नॉलेज है। ये कापी देख रहे पा रहे होंगे आप, तो ये सामने रखी हुई है, मैं कोई भूल ना जाऊँ तो इसलिए बीच बीच में नज़र इस पर मारता रहता हूँ। इसमें क्या दिक्कत है, ये बेइज्जती महसूस मत करना, इसमें सब कुछ किसी को नहीं आता, सब कुछ उन्होंने बाद में धीरे धीरे सीखा और सीख रहे हैं, और किताबों से देखी पढ़ाते हैं, कोई उनके दिमाग में पैदा नहीं कर रखा उन्होंने कोई ऐसा कुछ नॉलेज। सब नकल मारते हैं। नकल का मतलब ये है कोई किसी ने कल पढ़ा होगा, किसी ने आज पढ़ा होगा, कोई अब सामने देखे बता रहा है, इतनी सी बात है। नोबेल स्वीडन की राजधानी स्टॉक में दिए जाते हैं, लेकिन शांति का नोबेल नॉर्वे में दिया जाता है। नॉर्वे का नाम तो मैंने सुना रहा, सोनू वेरी गुड।
ठीक है, चीन के साथ भारत के जो रिश्ते हैं व्यापार को लेकर मतलब तो ठीक ठाक चलता है, पर फिर, फिर भी मतलब चीन की पॉलिसी ये रहती है कि मैं दुनिया में अपना माल बेचूं, पैसे कमाऊं, मेरे यहाँ कोई माल ना बेचे, ऐसी कोशिशों में रहता है वो। ठीक है, <clears throat> बहुत रिस्ट्रिक्शन लगा रखे हैं उन्होंने। इवन और तो और, मैंने एक बार कुछ मंगवाना था एक बंदे को, मैंने चाइनीज़ बंदे को मैंने पेमेंट करना चाहा, वो चीज़ मुझे सर्बिया में नहीं मिल रही थी, वो पेमेंट उसके अकाउंट में गई नहीं। बैंक से फ़ोन आया उस बंदे को, उस बंदे को कहा भाई आप बाहर से पैसा नहीं मंगवा सकते। उसने क्या किया कि सर मैं आपका सामान नहीं बेच पाऊंगा, बैंक ने मुझे बोला है, मेरे बैंक ने, कि आपके अकाउंट में किसी ने सर्बिया से पैसे भेजे हैं, वो हम वापस कर रहे हैं, क्योंकि ये रूल नहीं है कि बाहर से आपको कोई पैसा भेज दे, सिर्फ कंपनियों को पैसा भेजा जा सकता है। ठीक है, तो ये लफड़े हैं वहाँ पे, इतनी रिस्ट्रिक्शंस हैं, तो इसको छोड़ देते हैं। फिर ईरान है, ईरान और जापान को मैं काट देता हूँ। क्यों काट देता हूँ? देखो भाई, जापान है और ईरान, ईरान और बांग्लादेश ऐसे दो कंट्रीज हैं जहाँ पे फ्रूट बहुत ज़्यादा खाए जाते हैं, भारतीय कल्चर भी मिलता जुलता है। ठीक है, जापान में मैं ये नहीं कहता कि अनार नहीं खाए जाते होंगे, पर जनसंख्या किसकी ज़्यादा है? जापान, ईरान, बांग्लादेश में से जनसंख्या किसकी ज़्यादा है ये बताओ। जहाँ जनसंख्या ज़्यादा होगी वहाँ खपत होने की संभावना ज़्यादा होगी, वहीं होगा, मैं ये नहीं कह रहा चीन की जनसंख्या ज़्यादा है पर अनार वहाँ ज़्यादा नहीं जा रहा, ये जा रहा है बांग्लादेश में। चीन को आप वैसे ही काट दो, ठीक है, कुछ हमारा रिलेशनशिप है। तीन कंट्री बच गई, आपकी रीजनिंग काम करनी चाहिए इसमें, आपको ना आता है तो भी बांग्लादेश लगाना चाहिए। अगर आप ईरान जापान लगाते हो तो इसका मतलब जीके कमज़ोर तो है ही, आपकी रीजनिंग भी कमज़ोर है। ठीक है, सोनू का बिल्कुल बांग्लादेश पास में भी तो है ना यार, एक्सपोर्ट करना आसान भी तो है, अनार खराब भी नहीं होगा तब तक, वहां तक जाएगा तो। किस देश के पूर्व कप्तान, एक बात बता दूं अनार के बारे में मैं, तब तक एक क्वेश्चन देख लो आप आंसर। अनार मुझे कौन सा अच्छा लगता है? <laughs> मैं ज़्यादा तो अनार मैंने खाया नहीं हुआ, मैंने भारत का अनार खाया हुआ है और मैंने अफ़गानिस्तान का अनार आता है, दिल्ली में आता है, वहाँ से, अब तो पता नहीं आता है कि नहीं आता, अब तो हालात वहाँ ख़राब हो रखे हैं। कंधार का होता है वो, कंधार का मुझे ये अनार सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, कंधार का जो होता है। ठीक है, बहुत बड़ा बड़ा होता है, इतना मीठा होता है, गजब, मतलब थोड़ा सा महंगा तो आता था, तो मैं ये जब मिलता था तो मैं यही प्रेफर करता था, नहीं मिलता तो जो मर्जी मैं खा लेता हूँ कभी कभी, मैं रोज़ अनार नहीं खाता, ये भी बता दूँ। और पूरे अफगानिस्तान में अनार बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत फेमस है, मतलब यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएंगे आपके, अफगानिस्तान अनार ऐसा कुछ डालोगे तो वहाँ बहुत मतलब बेस्ट क्वालिटी के दुनिया में अनार जो है वो आपके अफगानिस्तान में होते हैं। कैपिटल ढाका है बांग्लादेश की, उन्नीस सौ इकहत्तर में बना था। शेख मुजीब जो कि चुनाव जीते थे पाकिस्तान का, क्योंकि पाकिस्तानी तो था पहले वो, तो जब चुनाव हुआ तो उसमें एक तो खड़ा था पश्चिमी पाकिस्तान से और एक खड़े थे शेख मुजीब पूर्वी पाकिस्तान से, वो खड़े थे। इनकी पार्टी को जो आवामी लीग थी या जो भी थी, इनकी पार्टी को ज़्यादा सीटें आई और प्रधानमंत्री बनना इनका तय था, ज़्यादा सीटें हैं तो, पर पश्चिमी पाकिस्तान इनके साथ दोगला व्यवहार करता था, वो बर्दाश्त ही नहीं कर सकते कि पूर्वी पाकिस्तान से वो बन जाए। तो उन्होंने क्या किया, फिर उस उनको बनाया नहीं प्रधानमंत्री, तो वहाँ पे तो फिर दंगे भड़केंगे ही पूर्वी पाकिस्तान ने। उन्होंने मतलब जो पाकिस-, पश्चिमी पाकिस्तान से जो सेना रहती थी या जो भी थी उसको मारना पीटना ये सब स्टार्ट कर दिया। भारत ने उनको ट्रेनिंग दी, सपोर्ट दिया, क्योंकि वो अत्याचार कर रहे थे उन पर, उन्होंने दबाने की कोशिश की, वो मारकाट हुई तो वो भाग भाग के बांग्लादेशी भारत में आए, भारत ने उनको ट्रेनिंग दिया, फिर वो जाके मतलब और अच्छे से फिर वो लड़े। भारत ने भी उसमें आ, खुद एयरफोर्स भी भेजी, आर्मी भी भेजी और उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश बन गया। चीन के साथ इस बार फोर बिलियन डॉलर का व्यापारिक घाटा है भारत को, आ, सभी को घाटा है चीन के साथ। चीन बहुत ज़्यादा माल डंप कर रहा है दूसरी कंट्रीज में, सस्ता सस्ता बड़े स्केल पे बनाता है, घटिया क्वालिटी का बनाता है, पर सस्ता बनाता है। सस्ते के चक्कर में हम बेवकूफ़ लोग खरीदते भी हैं उस चीज़ को, ठीक है ना, हर कोई खरीदता है हर कंट्री में, तो इससे व्यापार उसका उसने बढ़ा लिया। और चीन में माल जाता है हर कंट्री का कम, चीन का दूसरों में ज़्यादा जाता है। तो हमने सौ रुपये का माल चाइना का ख़रीदा, हमने बेचा वहाँ बीस रुपये का, तो अस्सी रुपये का तो घाटा हो गया ना हमें। वो हमसे सौ ले गया, हम वहाँ से बीस ही रुपये लेके आए, वो यहाँ से सौ ले गया, तो हमारा घाटा अस्सी का हो गया। व्यापार होता है डॉलर में, तो डॉलर में जब लेन देन होता है तो वो घाटा वहाँ पे दिख जाता है। शेख मुजीबुर रहमान, बंगबंधु भी कहते हैं इन्हें, वेरी गुड। कंधार पहले तक्षशिला कहा जाता था, वेरी गुड। गंधारी के नाम पे भी कहते हैं कहीं कि गंधार था इसका नाम। जस्ट गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? तो आज तो मेरे पड़ोसी काफ़ी लेट आए हैं क्लास फिनिश होने के टाइम पे। चलो आज आप क्लास वैसे देख लेना बाद में, आ, मतलब फिनिश होने के बाद। कोई फॉरेन पोस्टिंग से दिल्ली आता है तो कितने टाइम बाद एमईए के एकोमोडेशन मिल जाते हैं? मेरे ख्याल से छः महीने बाद मिल जाते होंगे, लगभग छः महीने के बाद। चलिए, किस देश के पूर्व कप्तान पर आईसीसी ने साढ़े तीन साल का प्रतिबंध लगाया है? ये मैंने ज़्यादा देखा नहीं भाई, जिम्बाब्वे के पूर्व कप्तान पर लगाया है, ये आप देख लेना, ये इतना मुझे ध्यान नहीं है। क्रिकेट का था, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था मुझे, पूर्व कप्तान वो भी जिम्बाब्वे का। चीन ने पूरे श्रीलंका को कर्ज में खरीद रखा है, चीन ने श्रीलंका को बिल्कुल ख़त्म हो रखी है उसकी कहानी। चीन हर किसी के साथ यही कर रहा है। जस्ट क्लास सात बजे होती है, ठीक है, सुबह सात बजे Current Affairs की क्लास। शाम को आपके मन्नू में हम लेते हैं शायद सीडीपी की क्लास, इस चैनल पे Padhai ki baat पे, और पैडागोजी की क्लासेस वो लेते हैं टीचिंग बाई rojgar with ankit पे। हाल ही में हॉकी महिला महिलाओं की हॉकी का एशिया कप भारत ने कौन सा पदक जीता है? देखो महिलाएं ओलंपिक में भी अच्छा कर पाई पुरुषों से, महिलाएं अच्छा कर रही हैं हॉकी में, महिला हॉकी टीम जो है भारत की, तो उसने एशिया कप में कौन सा पदक जीता है? कांस्य पदक, या इसको आप कह दो ब्रॉन्ज, ब्रॉन्ज पीतल भी कह देते हैं इसको। रजत हो गया आपका सिल्वर, और ये गोल्ड आप जानती हो, तो उन्होंने ब्रॉन्ज जीता है, ठीक है।
Padhai Ki Baat, मन्नू राठी और टीचिंग बाय rojgar with ankit, ये तीन चैनल हैं और टेलीग्राम के भी ये चैनल हैं और इस पे आपको पीडीएफ और इसका लिंक मिल जाएगा क्लास का या मन्नू मैम की क्लास का। ये ऐप है Padhai Ki Baat, ये भी आप देख सकते हैं। हाँ, ये चीज़ें भी नोट कर लिया करो क्योंकि इस पे टीचिंग बाय rojgar with ankit पे बहुत सारी क्लासेज होते हैं। Padhai Ki Baat पे मैं और मनु मन्नू मैम पढ़ाते हैं, मुकेश जी मैथ पढ़ाते हैं, शकुंतला जी आपका साइंस और ईवीएस पढ़ाते हैं, ठीक है ना। तो क्योंकि ये इतने महत्वपूर्ण हैं। एक लड़की जिसका तीन चार नंबर से कल परसों मेरी कमेंट में ही बात हुई कि तीन चार नंबर से उसका यूपी टेट रह गया, तो मैंने कहा आपने क्लासेस नहीं ली होंगी, बोला मैंने सारी क्लासेस ली। मैंने कहा कि Padhai Ki Baat चैनल आप जानते हो, बोला उसका तो मुझे आज ही पता चला। मैंने कहा मन्नू मैम पैडागोजी पढ़ाती हैं वहाँ पे टीचिंग बाय rojgar with ankit पे, और उनकी लास्ट स्लाइड यही होती थी, तो उसमें ये होता था Padhai Ki Baat, तो आपको पता लग जाना चाहिए था कि वो यहाँ पे पढ़ाती हैं। तो यहाँ पे क्लास आपको मन्नू मैम की एक क्लास ज़रूर लेनी चाहिए थी। तो बोले कि मैं पैडागोजी की क्लास ही नहीं लगाती थी, मैं बाकी सब्जेक्ट पढ़ती थी कि पैडागोजी तो कम नंबर की आती है। मैंने कहा यही गड़बड़ कर गए आप, पैडागोजी पढ़ी होती तो उसका सीडीपी में भी फ़ायदा होता है, टीचिंग एप्टीट्यूड उससे डेवलप होता है। फिर उस क्लास में आपको यह लिंक भी दिखता मन्नू मैम का, तो पता चलता मन्नू मैम Padhai Ki Baat पे भी पढ़ाते हैं। और जब ये पता चलता तो आप उनकी क्लासेज यहाँ पे देखते सीडीपी की, और उसमें एक क्लास उन्होंने कराई थी यूपी टेट के जो प्रीवियस एग्जाम थे वो सारे कराए थे उन्होंने, उनकी सीडीपी कराई थी। और उसमें एक एग्जाम था यूपी टेट का 2017 का, वो भी उन्होंने कराया। वीडियो पड़ी हुई है Padhai Ki Baat पे, आप देखना सर्च करके, मन्नू मैम की वीडियो पड़ी हुई है सीडीपी क्लासेस में, शायद सीडीपी नाम से कोई प्लेलिस्ट है। तो यूपी टेट 2017 का पेपर कराया और 30 के 30 क्वेश्चन सीडीपी के यूपी टेट 2017 के 2021 में आ गए, बताओ अब। और बाकी हमारे टीचर्स ने भी करवाया था मैथ वगैरह, वो तो मैथ के भी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं। तीस के तीस नंबर सीडीपी में अगर आपके आ जाते तो यूपी टेट क्लियर था, आप चार नंबर से रहे हो। तो ये लिंक्स भी आप देख लेना, आपके कोई साथी दोस्त हो तो उनको भी आप बता सकते हो। अगर क्लास अच्छी लगे तो बताना, नहीं काम की हो तो आप प्रचार मत करना। आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में अभी बनाया है क्या, या पहले से ही था आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में, ये मुझे चेक करना पड़ेगा। कांस्य जैस का जस का सही है। और सर हम पहले आपके पड़ोसी हुआ करते थे बट अब नहीं। दीपक पहले कैसे पड़ोसी हुआ करते थे मैं ये नहीं समझा, आप बताना। और क्लास आज की यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे कल आपके साथ वही सात बजे। पंक्चुअल होने की और रेगुलर होने की मैं कोशिश करूँगा। ठीक है बच्चों, बाय बाय, बेस्ट विशेस।